हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सभी लोग ठीक होंगे। हमारे बहुत सारे फ्यूचर पायलट्स, भाई बंधु, दोस्त का मैसेज आया है कि आपने ग्रुप डिस्कशंस पे वीडियो बना दिया, लेकिन आपने पर्सनल इंटरव्यू के रिगार्डिंग कोई भी आप अपना पर्सनल एक्सपीरियंस अभी तक आपने शेयर नहीं किया है। सो that आप एक पर्सनल इंटरव्यू पे आप वीडियोस बनाओ, सो that हमें आने वाले टाइम पे जब हम अपने जीडी और पीआई के लिए जाएं तो हमें कुछ हेल्प मिल सके। सो, इस वीडियो में हम बात करेंगे पूरे ओवरऑल पर्सनल इंटरव्यू के ऊपर। इंटरव्यू में बेसिकली चार से पाँच जो हमारा सेक्टर है या सेगमेंट कह लीजिए, उससे हमारा क्वेश्चंस होता है। जैसे हमारा जो सबसे पहला सेगमेंट आपका जो पूछा जाता है वो आपका रिज्यूम के बेस पे पूछा जाएगा आपसे क्वेश्चन। दूसरा जो क्वेश्चन होगा आपका एचआर रिलेटेड क्वेश्चंस होगा। तीसरा जो होगा आपका सब्जेक्ट के रिलेटेड, जो भी आपका सब्जेक्ट है, चाहे आपका मेट्रोलॉजी है, रेगुलेशंस है, टेक्निकल जनरल है, टेक्निकल स्पेसिफिकेशन है, नेविगेशन है, इनसे आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगला जो आपका सेक्टर है या टाइप कह लीजिए वो आपका कंपनी रिलेटेड क्वेश्चंस है कि आपका जो भी कंपनी है, चाहे वो आप indigo के कैडेट pilot प्रोग्राम में जाते हैं, चाहे आप एयर इंडिया के कैडेट pilot प्रोग्राम में जाते हैं, या फिर आप स्पाइस के कैडेट pilot प्रोग्राम में जाते हैं, आपको उनके बारे में पूरा फुल टू फुल इन्फॉर्मेशन चाहिए। और अगला होगा कंपैरिजन क्वेश्चंस जो होगा वो आपसे पूछा जाएगा कि भैया आप indigo कैडेट pilot प्रोग्राम ही क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं, आपने Air India cadet pilot programme क्यों नहीं ज्वाइन किया, आपने स्पाइस क्यों नहीं ज्वाइन किया। सो बेसिकली पांच सेक्टर आपको बहुत बढ़िया तरीके से ध्यान रखना है। पहला आपका एचआर बेस्ड क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, दूसरा आपसे सब्जेक्ट के रिलेटेड आपसे सारा क्वेश्चंस पूछा जाएगा, तीसरा आपसे कंपनी के बारे में पूछा जाएगा, चौथा आपके कंपैरिजन के बारे में पूछा जाएगा, और पांचवा आपसे किसके बारे में पूछा जाएगा, वो आपका एचआर रिलेटेड क्वेश्चंस पूछा जाएगा। सो, इस वीडियो में हम लोग अभी बात करेंगे, सबसे पहले हम लोग अपना रिज्यूम बेस्ड क्वेश्चन, क्योंकि आप जैसे इंटरव्यू रूम में आप एंट्री लेंगे सबसे पहला क्वेश्चन जो होगा वो आपके रिज्यूम से होगा। तो रिज्यूम आपका कैसा बना है, आपने रिज्यूम में क्या क्या इन्फॉर्मेशन डाला है, mostly questions 90% of the questions आपका उसी से होगा। और जो क्रॉस क्वेश्चंस होगा वो क्रॉस क्वेश्चन आपके रिज्यूम के बेसिस पे होगा, जो भी आपने इन्फॉर्मेशन दिया। हो सकता है किसी बच्चे ने बीटेक किया है तो भैया बीटेक के बाद आप pilot में क्यों आ रहे हैं, किसी बच्चे ने सिंपली ग्रेजुएशन किया है उसके बाद आप क्यों यहाँ पे आ रहे हैं, आपने ट्वेल्थ के बाद यहाँ पे क्यों नहीं आए। तो ये सब टाइप का क्वेश्चंस होता है। कुछ बच्चे एक्स्ट्रा कोई को करिकुलर एक्टिविटीज डालते हैं, उनसे कोई क्वेश्चंस हो सकता है, किसी का हॉबीज रिलेटेड हो सकता है, किसी का आप कह सकते हो आपका क्वालिफिकेशंस के आधार पे हो सकता है, किसी ने कोई एक्स्ट्रा अचीवमेंट करा है उसके बेसिस पे हो सकता है, कोई बच्चा जो है वो जॉब कर रहा होता है अच्छी खासी कंपनी में, एमएनसी वगैरह में काम कर रहा होता है जिसकी लाखों रुपए की सैलरी है, फिर वो छोड़ करके इस फील्ड में वो आना चाह रहा है तो क्यों आना चाह रहा है, तो आपका क्रॉस क्वेश्चन होगा। सो इस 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 टॉपिक में हम लोग बात करेंगे, फिर इस वीडियो में हम विशेष करके हम बात करेंगे कि आपको रिज्यूम आपको अपना कैसा बनाना है। रिज्यूम में आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं देना, आप जितना कम अपना इन्फॉर्मेशन दोगे रिज्यूम में उतना बेहतर होगा आपसे, क्योंकि आप दो से चार क्वेश्चन ही आपसे पूछा जाएगा रिज्यूम से। ऐसा नहीं कि पूरा आपसे बीस से पच्चीस मिनट क्वेश्चन जो होगा आपका वो रिज्यूम के बेसिस पे होगा, क्योंकि रिज्यूम में आपका पूरा मोटा मोटी उनको सब कुछ दिख जाएगा कि भैया क्या है और क्या नहीं है, ठीक है। तो रिज्यूम में आपको कैसे बनाना है, सबसे पहले जब आप रिज्यूम बनाओगे तो जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो इन्फॉर्मेशन उसको आप अवॉइड कीजिए। जितना जो जरूरी है हमारा और जिसका आप आंसर दे सकते हो आप उतना ज़्यादा उसको कोशिश करो। दूसरी बात, जब आप रिज्यूम देंगे, अगर आप इस बात का हमेशा ध्यान रखिए उन कैंडिडेट्स के लिए जिनका एजुकेशन गैप है, तो आप एजुकेशन गैप का आप आंसर आपको बहुत बढ़िया तरीके से देना है, so that they could just satisfy कि हाँ नहीं इन्होंने ठीक है, इनका इन, इन वजह से इनका स्टडी गैप या कुछ भी रीजन रहा है उनका, तो आप इनका आंसर आप बहुत अच्छा तरीका से प्रिपरेशन करेंगे। मेरा ऑनेस्टली अगर आप मानोगे तो मेरे हिसाब से तो ये है कि आप जो भी आपका, आपका ऑनेस्ट आंसर है, ठीक है, क्योंकि आपने कोई पढ़ाई छोड़ी, कोई एजुकेशन गैप रहा आपका, तो कोई ना कोई एक आपका आपके पीछे एक, मतलब ओरिजिनल या फिर कह ले ट्रू स्टोरी होगी इसके पीछे, ठीक है। तो आपको यही सेम टू सेम चीज़ बनाना है। अगर आप कुछ भी आप सोचोगे कि बना करके हम बात करें, तो जैसे आप बना करके बात करोगे तो भाई इंटरव्यूअर और पैनलिस्ट वो उनका डेली का काम है इंटरव्यू लेना, वो आपको ईजिली पकड़ लेंगे, ठीक है। तो जैसे ही आप एक बार पकड़े जाओगे ना, ठीक है, फॉल्सिफाई में, तो भाई साहब हो सकता है कि वो आपको वहीं के बाद वो आपको निकाल दे कि यार ये तो फर्जी कैंडिडेट है, नकली कैंडिडेट है, ये तो अपने बारे में ही गलत बता रहा है। सो इन चीज़ों से बचिएगा, ठीक है। अब रिज्यूम में आपको क्या-क्या ब-, बताना है, जितना जो लिस्ट इन्फॉर्मेशन जो आपका अपने रिज्यूम में डालना है, सबसे पहले आपको अपना प्रोफाइल में 4 से 5 लाइन का एक प्रोफाइल बनाना है जो बहुत ही अच्छा हो, सुटेबल हो, जिसमें बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा करके काफ़ी अच्छा नहीं लिखा होना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि चैट जीपीटी से गए से उठा करके लिख लिया, 5 इतना तगड़ा तगड़ा वर्ड का वो डाल दिया, कॉम्बिनेशन डाल दिया कि बाद में हमें ही दिक्कत हो रहा है पढ़ने में, तो इंटरव्यूअर भी देखेगा और समझ जाएगा कि यार ये कहीं ना कहीं से चेपा हुआ है, ठीक है। उस चीज़ को देना है। अगर आपने कहीं पे काम करा है, अगर आपका कोई वर्क एक्सपीरियंस है तो आप अपना वर्क एक्सपीरियंस जरूर उसमें डालें, ये आपके लिए एक पॉजिटिव इंपैक्ट डालेगा, ठीक है। उसके बाद जब आप अपना एजुकेशन का एक सेक्शन होता है, जब आप अपना पूरा एजुकेशन डालोगे पूरा सिलसिलेवार ढंग से, 10th का, 12th का, ग्रेजुएशन का, मास्टर्स का, सब कुछ का, तो उसमें आप जितना ज़्यादा हो सके आप कम इन्फॉर्मेशन दो, so that they could just ask the question related to that. तो आप उसमें मेरे हिसाब से आप हर एक चीज़ का, हर इसमें कि इतना नंबर आया, इतना नंबर आया, इतना नंबर, उस चीज़ को ना डालो, आप ओनली उसको परसेंटेज के फॉर्म में डालो। एडिशनल मतलब जो आप, अ, क्वालिफिकेशन डाल रहे हो एजुकेशन में, उसमें सिर्फ आप परसेंटेज में आप डालो तो आपके लिए बेहतर होगा। फिर उसके बाद आपको कॉन्टैक्ट डिटेल्स वगैरह में है, सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा ये नहीं कि LinkedIn ID, Facebook ID, Insta ID, ये सब देना है, ठीक है। फ़ोन नंबर, ईमेल आईडी और अपना एक एड्रेस डालना है, इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं डालना है। इसके बाद आप जो एडिशनल क्वालिफिकेशंस, कई बच्चे क्या होते हैं अपने ग्रेजुएशन के बाद कुछ एक्स्ट्रा, कोई लोग ADCA, कोई BCA, कुछ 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 वो लोग किए होते हैं, ठीक है। जैसे मैंने एडिशनल में मैंने बीएड किया हुआ है, मेरा टीचिंग प्रोफेशन था पिछला 7-8 साल से, तो मैंने अपने वो, अ, रिज्यूम में बीएड का मेंशन किया है, मैंने अपने टीचिंग एक्सपीरियंस को 7 से 8 साल मैंने दिखाया था रिज्यूम पे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको दिखानी है, बट कुछ भी चीज़ें आपको बढ़ा करके नहीं डालना। फिर जो एक सेक्शन होता है हमारा इंटरेस्ट और हॉबीज, जो इंटरेस्ट है वो आपका साफ-साफ दिखना चाहिए कि आपका जो इंटरेस्ट है 90% एविएशन इंडस्ट्रीज में है।
नहीं।
अगर हम इंटरेस्ट की बात करें तो इंटरेस्ट में आपको ये दिखाना है कि आपका 90% जो आपका इंटरेस्ट है वो तकरीबन आपका एविएशन इंडस्ट्री से रिलेटेड ही है, कि आप हवाई जहाज़ वाले वीडियोस देखना ज़्यादा पसंद करते हो, एविएशन रिलेटेड आप मूवी देखना ज़्यादा पसंद करते हो, एयर शो डॉक्यूमेंट्री आप देखना पसंद करते हो, डिफरेंट टाइप ऑफ एयरक्राफ्ट्स के बारे में जानने में आप ज़्यादा इंटरेस्टेड रखते हो, आप एयरक्राफ्ट्स के लाइक जो भी इंफॉर्मेशंस हैं, जो क्रैश इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट है आप उनको देखते हो यूट्यूब वगैरह पे, आप डिस्कवरी पे भी इन चीज़ों को देखते हो, तो इस टाइप का आप अपना इंटरेस्ट शो कर सकते हो। और हॉबीज़ में आपको जो भी आप गेम्स वगैरह सेलेक्ट करें तो इस बात का हमेशा ध्यान रखना कि गेम्स ऐसा होना चाहिए, ऐसा नहीं कि लूडो देख लिए या फिर आप वो चोर सिपाही राजा मंत्री वाला खेल आपने डाल दिया कि हमारा ये हमारा गेम में है, तो इस प्रकार का गेम नहीं डालना है। आपको ज़्यादातर आपको एक आउटडोर एक्टिविटीज़ डालना है जिसमें आपको ये दिखे कि आप एक लीडरशिप क्वालिटी बिल्ड कर रहे हो, ठीक है। अगर आप देखते हो और जो भी गेम आप डालोगे, चाहे वो कबड्डी डाल रहे हो, चाहे वो खो खो डाल रहे हो, चाहे वो आप चेस डाल रहे हो, चाहे आप वो क्रिकेट डाल रहे हो, तो उनके बारे में आपको एक प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि आप जो भी इंफॉर्मेशन दोगे उससे क्रॉस क्वेश्चन होना तय है। चाहे आप किसी भी इंटरव्यू में चले जाओ, चाहे आप वो एमएनसी के इंटरव्यू में चले जाओ, चाहे आप pilot के इंटरव्यू में चले जाओ, चाहे वो cabin crew के इंटरव्यू में चले जाओ, हर जगह ये क्वेश्चंस होता है, ठीक है। आपने मान लो डाल दिया कि क्रिकेट मेरा बहुत इंटरेस्ट है, पूछा कितना खिलाड़ी होता है, आप बता दिया सोलह, तो वहीं पे समझ जाएगा ना कि भैया कितना क्रिकेट खेलते हैं। पूछा कबड्डी खेलते हो, कबड्डी का आपने इंटरेस्ट दिखाया, कबड्डी में पूछा कितना खिलाड़ी, बता दिया बाईस, तो वहीं आपका इंटरेस्ट दिख जाएगा, ठीक है। एटलीस्ट आपको उस टाइम पे कौन सा मैचेज वगैरह हो रहा है, आपको ये सब इन्फॉर्मेशन थोड़ा सा होना चाहिए। कौन सा बेस्ट प्लेयर है, तीन चार प्लेयर का भी नाम आपको याद कर लेना चाहिए कि हाँ हमारे कबड्डी में हम सबसे बेस्ट इनको मानते हैं, क्रिकेट में हम सबसे ज़्यादा बेस्ट इनको मानते हैं। तो ये चीज़ भी आपको इस चीज़ पे ध्यान रखना है। तो ठीक है, रिज्यूम आप जितना शॉर्ट बना सकते हो, जितना कम इंफॉर्मेशन आप दोगे और जितना रिलेवेंट इंफॉर्मेशन दोगे उतना ज़्यादा बेहतर है। तो इस वीडियो में हम सिर्फ अभी रिज्यूम की बात करते हैं। अगला जो वीडियोस होगा, अगर आप लोग को लगता है कि ये वीडियोस इन्फॉर्मेटिव है तो आप आराम से कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करो। उसके बाद जो हम अगला क्वेश्चन लेकर के आएंगे वो हमारा एच आर रिलेटेड क्वेश्चन है कि एच आर रिलेटेड क्वेश्चन में आपसे एक्सपेक्टेड क्वेश्चन क्या क्या पूछा जा सकता है। उसके बाद एक नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे जिसमें हम सब्जेक्ट रिलेटेड क्वेश्चन की बात करेंगे कि मिड से आपका क्या क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है, एयर रेगुलेशन से आपके क्या क्या क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, एयर नेविगेशन से आपका क्या क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, टेक्निकल जनरल से आपका क्या क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसके बारे में एक डिटेल्ड वीडियो बनाएंगे। उसके बाद होगा कंपनी रिलेटेड क्वेश्चन, चाहे वो आप indigo का पूरा प्रोफाइल पर हो कि indigo कंपनी कब शुरुआत हुई, कब से लेकर के अब तक का पूरा इन्फॉर्मेशन। अगर एयर इंडिया के कैडेट pilot प्रोग्राम में जा रहे हो तो एयर इंडिया का इन्फॉर्मेशन शुरुआत से लेकर जब से कंपनी स्टैब्लिश हुई तब से लेकर के आज तक, चाहे आप स्पाइस की आप पढ़ रहे हो तो शुरुआत से लेकर अंत तक, इन एंड आउट, चाहे टॉप लेवल के मैनेजिंग डायरेक्टर से लेकर के अभी जो लिस्ट, अभी जो ऑपरेशन जहाँ पे जो नया रूट है, सब कुछ एक इन्फॉर्मेशन चाहिए आपको, तो उसके बारे में भी बात करेंगे। उसके बाद आपका एक कंपैरिजन क्वेश्चंस भी आपका एक टॉपिक है जिसमें आपका कंपैरिजन के बेसिस पे आप किसको बेस्ट दिखाते हो।
उसके बेसिस पे आपका जो क्वेश्चंस होगा उसके ऊपर भी एक वीडियोस बनाएंगे। तो आप अपना कमेंट सेक्शंस में आप कमेंट करके बताओ कि आपको ये वीडियोस कितना ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लग रहा है तो इसका एक कंटिन्यू सीरीज करेंगे, पाँच से छः पार्ट में हमारा सारा का सारा आ जाएगा, ठीक है। दस दस मिनट का वीडियो जो होगा उससे ज़्यादा नहीं होगा। बट मोस्ट प्रोबेबली आप इस बात का ध्यान रख लो कि अगर आप इंटरव्यू में इन सारे क्वेश्चंस को जो मैं आपको बता रहा हूँ अगर आप कर लिए, ठीक है, तो आप कहीं से आपको कोई भी आप, आपको निराशा हाथ नहीं लेगा। ओवरऑल आप हर जगह पास हो गए, क्योंकि भाई कहीं भी इंटरव्यू का एक पैटर्न होता है। इंटरव्यू में आपसे वो साइन वो मतलब वो टॉप क्लास का आपसे एक्सपेक्ट नहीं करते हैं, ठीक है। बीइंग एज ए pilot आप फ्रेशर्स जा रहे हो कैडेट के लिए, तो फ्रेशर्स में आपको इतनी जानकारी होनी चाहिए। आप जा रहे हो आप pilot के इंटरव्यू के लिए और आपको मालूम ही नहीं कि हवाई जहाज कैसे फ्लाई करता है, तो ये एक छोटी सी कहानी, लिफ्ट क्या होता है आपको मालूम नहीं, ड्रैग क्या होता है आपको मालूम नहीं, कौन कौन सा फोर्स लगता है वो मालूम नहीं, प्राइमरी कंट्रोल सरफेस क्या क्या होता है ये मालूम ही नहीं है। तो आपको इन चीज़ों को तो मालूम होना चाहिए। आप अपने रिज्यूम से, आपने जो रिज्यूम में लिखा है उनके बारे में तो आंसर होना चाहिए। आप जिस कंपनी का इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हो उस कंपनी के बारे में तो आपको मालूम होना चाहिए। आप उस कंपनी को क्यों ज्वाइन करना चाहते हो उसके लिए तो आपके पास एक प्रॉपर आंसर होना चाहिए। सो हम लोग डिटेल में हर एक टॉपिक पे बात करेंगे। तो हमारे पास जो भी पांच सेक्टर हैं या फिर पांच हम लोग सेगमेंट कह लें, उन सभी पे हम लोग एक सेपरेट सेपरेट वीडियोस देखेंगे, चार से पांच कंटिन्यूअस वीडियोस में। आप लोग कमेंट करके बताओ कि ये वीडियोस कैसा है। अगर इन्फॉर्मेटिव है तो इसका सीरीज कंटिन्यू करेंगे, अदरवाइज इसको यहीं पे रहने देंगे, ठीक है। सो हमारा पांच सेगमेंट, सबसे पहला आपसे जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो रिज्यूम के बेस पे क्वेश्चन पूछा जाएगा। जो सेकंड आपसे कहां से पूछा जाएगा, आपको टेक्निकल जो भी सब्जेक्ट है आपका, ठीक है, चाहे वो मैट रेक वो उसके बारे में पूछा जाएगा। तीसरा एचआर रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा। जो चौथा है आपका कंपैरिजन क्वेश्चन पूछा जाएगा और ओवरऑल एक पूरा का पूरा आपसे पूछा जाएगा जो मैंने पहले अभी आपको बताया है। सो, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप आराम से कमेंट में बताना। एंड, uh, जो भी आपका इन्फॉर्मेशन हो आप मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पे आप आराम से मेरे को मैसेज डाल दो। I will respond as soon as possible. मैं जल्दी आपको रिप्लाई भी करूँगा, so don't worry about that. And thank you for watching all this videos. और जिनको भी आगे का सीरीज देखना है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और ये आपको जो भी एस्पायरिंग पायलट्स है, जो भी फ्यूचर पायलट्स है, उनके लिए तो भाई काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ है, क्योंकि इन्हीं चीज़ों को बताने के लिए लोग भाई पचास हज़ार, साठ हज़ार, सात सत्तर हज़ार रुपये चार्ज कर रहे हैं, ठीक है, तीस तीस हज़ार, पैंतीस पैंतीस हज़ार रुपये एक एक हफ्ते का लिए चार्ज कर रहे हैं। तो आप अगर इन चीज़ों को देखते हो, अगर आप इनका आंसर खुद से प्रिपेयर कर सकते हो इन वीडियोज़ को देखने के बाद, तो I don't think like so you need to waste like thirty thirty five thousand rupees in somewhere coaching और कहीं भी आपको देने की ज़रूरत है। So that is good enough for all this things. So thank you for watching and subscribe कर लो, और जिनको भी अगर आगे का वीडियोज़ देखना है। Thank you, bye, good night.